Everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे Pharmacotherapeutics में Infectious Disease में HIV डिसीज़ के बारे में। तो ज़्यादातर लोगों ने HIV डिसीज़ के बारे में पढ़ा ही होगा, तो आज थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे इसके बारे में और एग्ज़ाम में कैसे लिखना है ये पता चलेगा। तो सबसे पहले HIV की full form human immuno deficiency virus, ये एक नंबर में पूछा जा सकता है। ये कॉज क्या करता है? एड्स। एड्स की फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। तो AIDS is a condition, in AIDS जो है वो एक तरीके की कंडीशन है जो कि पहचानी जाती है कुछ लक्षण से, कुछ साइन और सिम्टम्स से, जो कि हमारा इम्यून सिस्टम की जो इफ़िशियंसी है उसकी, इम्यून सिस्टम जो हमारा होता है वो कमज़ोर हो जाता है। क्यों कमज़ोर हो जाता है? क्योंकि HIV जो वायरस है वो हमारी बॉडी में एंट्री कर जाता है, तो ये एड्स को कॉज करता है। तो HIV वायरस की वजह से हमें एड्स होती है, जिसके बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं और ये हमारे इम्यून सिस्टम को वीक कर देता है। अब हम देखेंगे इसकी aetiology. The causative agent of AIDS is HIV which may be in the following two types. जो कॉजेटिव एजेंट है एड्स का वो हमें पता है कि वो HIV है, लेकिन इसके टू टाइप्स होते हैं, HIV वन और HIV टू। जो HIV वन है वो ज़्यादातर साउथ अफ्रीका में और हमारी पूरी वर्ल्ड में ये पाया जाता है, लेकिन जो HIV टू है वो ज़्यादातर हमारे वेस्ट सेंट्रल एशिया और इंडिया में पाया जाता है। जो HIV है वो बिलोंग करता है रेट्रोवायरिडी फैमिली से, ठीक है। अब हम देखते हैं पैथोजेनेसिस की HIV वायरस है जब हमारी बॉडी में एंटर कर जाता है तो वो हमारे किस किस ऑर्गन को कैसे कैसे डेवलप होता है, कैसे इन्फेक्ट करता है। सबसे पहले जैसे ही रेट्रोवायरस हम जैसे HIV वायरस ये एंटर हुआ तो जो HIV वायरस है वो सिंगल स्ट्रैंड के फॉर्म में होता है, मतलब रेट्रोवायरस होता है। HIV के अंदर क्या होता है? रेट्रोवायरस। वो जब हमारी बॉडी एंटर होता है हमारी बॉडी में तो वो सिंगल स्ट्रैंड में होता है, सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है। ये आरएनए कन्वर्ट होता है HIV डीएनए में। अभी ये सिंगल स्ट्रैंड था, अभी डबल स्ट्रैंड में हो गया कन्वर्ट। क्यों हो गया? क्योंकि आरएनए ट्रांसक्रिप्टेज रिवर्स एंजाइम की वजह से ये HIV आरएनए में कन्वर्ट हुआ। फिर ये हमारा नॉर्मल डीएनए है, जो हमारे जैसे ये वायरल डीएनए है और ये ह्यूमन डीएनए है। जब, जब ये कन्वर्ट हो गया HIV डीएनए में तो और ये हमारा नॉर्मल ह्यूमन का डीएनए है, जब ये आपस में ट्रांसक्रिप्ट होंगे तो ये कन्वर्ट हो जाएगा HIV डीएनए में। जैसे कि देखो आप, आपको दिख रहा होगा जो ये ह्यूमन डीएनए था वो पिंक कलर का था और जो वायरल डीएनए है मतलब जिसमें HIV है वो ब्लू कलर का था। जब ये आपस में मिल गए तो ये एक स्टैंड हो गया हमारा नॉर्मल का और एक हो गया देखिए इन्फेक्टेड वाले का। जब ये मिल जाते हैं तो ये तो हमारे एक सेल में हो रहा है, लेकिन ऐसा बहुत सारी हमारी बॉडी के सेल्स में होता है। तो फिर ये क्या करते हैं, ये दोनों अलग अलग हो जाते हैं, ये अदर अदर सेल्स को भी ये इन्फेक्ट करेंगे जाके। तो राइबोसोम्स होती हैं, प्रोटीन होती है, ये जब बनने लगती है तो ये हमारी बॉडी में, पूरी बॉडी में to infect the other cell, ये और दूसरी सेल को इन्फेक्ट कर देते हैं। ज़्यादातर हेल्पर टी सेल को इन्फेक्ट करते हैं, जो कि हमारे इम्यून सिस्टम की बहुत ही इंपॉर्टेंट सेल होती है। इस तरीके से HIV वायरस हमारी बॉडी में फैलता है और इन्फेक्शन कॉज करता है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, इसके क्या क्या सिम्टम्स होती हैं, जैसे ट्यूबरक्लोसिस कॉज कर देगा, टीबी कॉज कर देगा, ट्यूमर बना देगा, स्किन में ट्यूमर बना देगा, क्रोनिक डायरिया कर देगा। और नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में काउंसलिंग एंड सपोर्ट, इस, इस वाली डिसीज़ में सपोर्ट की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये डिसीज़ जो होती है वो क्योर नहीं की जा सकती, इसलिए follow up visit must be schedule every three months. इस डिजीज़ को क्या कहते हैं, हम प्रिवेंट कर सकते हैं, मतलब ये लंबे समय तक रहेगी लेकिन इसके जो सिम्टम्स है उसको हम कम कर सकते हैं। तो डॉक्टर बताता है कि हर हर महीने तीन महीने बाद आप विज़िट करिए आके हॉस्पिटल में। इसमें फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट में देख लेते हैं कौन कौन सी मेडिसिन दी जाती हैं। फर्स्ट दी जाती है कॉट्रीमॉक्साजोल दी जाती है, आइसोनियाजिड दी जाती है और जिडोवुडिन दी जाती है, उसके साथ साथ लैमिवुडीन और नेविरापीन दी जाती है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें and subscribe to my channel. Thank you for watching this video. Take care, bye.